सब्सक्राइब किजिए नियेगा नियुक्स को और बेल आइकोन को दबागर दुनिया वरक की ताज़ा खबरे अपाईए सबसे नमस्कार दोस्तो आप दोनी को अच्छा इंसान मानते हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें दोस्तो क्रिकेट के मैदान में कितना भी टेशन भरा माहल हो महिंदुर सिंग दोनी को इस से कोई फर्क नहीं पड़ता वो हमेशा कूल रहते हैं दोनी जब कप्तान थे तो कई ऐसे मैच हुए जब कोई अम कप्तान या खेलाडी अपना आपाख हो सकता था लेकिन दोनी ने न सिर्फ खुद को बलकि अपने खेलाडियों को भी सायमित रखा भारत सुंदरेशन की किदाब दोनी टंज में भारतिये क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान के हवाले से बताया गया है कि उन्होंने हमेशा अपने खेलाडियों को माबेन की गाली देने के लिए मना किया साल 2008 में हुआ औस्टेलिया दोरा दोनी की कप्तानी में पहला विदेशी दोरा था औस्टेलिया ए टीम अपनी आकरा मकता के लिए जानी जाती है और वो मैदान परसले जिंग के लिए को ख्यात है लेकिन दोनी ने अपने खेलाडियों से किसी भीवे रोधी पर निजीची दोनी ताकशी के लिए मना किया था दोनी के एक करीबी दोस्त ने किताब में कहा है दोनी अपनी स्टाइल में गोली मारते हैं दोनी का मानना था कि अगर वो अपने खेलाडियों को माबेन की गाली देने की छूट दे देते तो उनका खेल नहीं बलकि उनकी बातें वेरोध को परिशान करती दोनी कभी आक्राममकता दिखाने में विश्वास नहीं करते थे दोनी का कहना था कि अगर आप फोस्टेलिया यह खिलाडियों को परिशानल करना चाहते हैं तो अपने करें ना कि औस्टेलिया आई अंदाज में आप पोस्तरोप है दो हजार आठी में दोनी की कप्तानी में टीम इंडिया ने औस्टेलिया से वी बी सीरीज जीती थी दूसरे फाइनल में जब औस्टेलिया आई टीम महजेक 160 रनों पर सिमट गए थी तो माही ने अपने खिलाडियों से औस्टेलिया की हार ओल अपनी जीत पर जम कर जश्रन ना मनाने को कहा था भरत सुंदरेशन अपनी किताब में बताते हैं माही औस्टेलिया आई टीम को ये संदेश देना चाहते थे कि उन्हें हराना कोई बड़ी बात नहीं है अगर हम जीत का ज़्यादा जश्रन मनाते तो औस्टेलिया आई टीम को लगता कि ये एक उल लटफेर हुआ है हम उन्हें ये जताना चाहते थे कि ये तुकन नहीं है ये आगे भी होता रहेगा दोनी की इस रणनीती ने औस्टेलिया आई टीम को वीबी सीरी ज़ारी थी तो औस्टेलिया को ये पचा नहीं वो भारतिय टीम से मिली हार से अंदर तक हिल गए थे दोस्तों दोनी पर आपकी क्या राय है आप अपने विचार कमेंट बॉक्स में दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दन्यवाद